Good morning students, how are you students? जैसे कि आप जानते हैं कि हम जो है भारत के अंदर पाए जाने वाली जो मृदा है, जो मिट्टियाँ हैं, उनके बारे में हम कर रहे हैं। अब तक जो हमने दो तरह की जो मिट्टियाँ हैं उनके बारे में, जो मृदा है उनके बारे में किया है। सबसे पहले जो थी वो हमारी जलोढ़ मृदा, उसके बाद में काली मृदा। काली मृदा के बारे में आपने अच्छे से जाना था कि यह जो मिट्टी है वो जो है काले रंग की पाई जाती है, काले रंग की होती है। ये महाराष्ट्र के कुछ भाग, गुजरात और आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु के कुछ भागों में जो है ये पाई जाती है। इस मिट्टी में कपास की जो कृषि सबसे अच्छी होती है, चिपचिपी होती है। इसके नाम भी दिए गए हैं, जैसे रेगर मिट्टी और काली कपासिया मिट्टी, इसके दो अतिरिक्त नाम भी हैं। तो ये सब बातें जो हमने लास्ट वीडियो के अंदर किया था। आज का जो टॉपिक है हमारा, वो हम जो बची हुई मृदाएँ हैं, जैसे लाल और पीली मृदा है, लेटेराइट मृदा है, शुष्क मृदा है, तो ऐसी जो मृदाएँ हमारी रहती हैं उन मृदाओं के बारे में जो है हम करेंगे। तो आज का जो टॉपिक है वो है हमारा लाल और पीली मृदाएँ। लाल मृदा का विकास दक्कन के पठार के पूर्वी तथा दक्षिणी भाग में कम वर्षा वाले उन क्षेत्रों में हुआ है जहां रेवेदार आग्नेय चट्टानें पाई जाती है। पश्चिमी घाट के गिरिपथ क्षेत्र की एक लंबी पट्टी में लाल दुमटी मृदा पाई जाती है। लाल सॉरी पीली और लाल मृदाएं उड़ीसा तथा छत्तीसगढ़ के कुछ भागों में तथा मध्य गंगा के मैदान के दक्षिण भागों में जो है ये पाई जाती है। इस मृदा का लाल रंग रेवेदार और कायंती चट्टानों में लोहे के व्यापक विसरण के कारण होता है। क्योंकि बच्चों इस मिट्टी के अंदर जो है लोहा अंश की मात्रा जो है वो ज़्यादा पाया जाता है, इसीलिए इसका रंग जो है वो लाल पाया जाता है। जल योजित होने के कारण यह पीली दिखाई पड़ती है। जब इसके अंदर पानी की मात्रा जब बढ़ जाती है तो ये लाल से जो है उसका रंग जो है पीला दिखाई देने लग जाता है। महीन कणों वाली लाल और पीली मृदाएं सामान्यतः उर्वर होती भी उपजाऊ होती है। इसके वितरण मोटे कणों तथा उच्च भूमियों की मृदाओं जो अनुर्वर होती है। अगर देखो यहाँ पर कहता है कि जिनके कण ज़्यादा बारीक है वो उर्वर भी उपजाऊ मिट्टी है। अगर इसी मिट्टी के अंदर कण जो है मोटे आ जाते हैं तो वो अनुर्वर होती है। इनमें सामान्यतः नाइट्रोजन, फास्फोरस और ह्यूमस की कमी होती है। ये खादें डालकर जो है यहाँ पर कृषि इनमें अच्छे से की जा सकती है।
अब हम बात करते हैं लेटराइट मृदा। लेटराइट एक लैटिन शब्द लेटर से बना है, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है ईंट। लेटराइट मृदाएँ उच्च तापमान और भारी वर्षा के क्षेत्रों में विकसित होती है। बच्चों, यहाँ पर एक सिंपल सी बात बता देता हूँ मैं आप लोगों को कि भी जिन क्षेत्रों के अंदर जो लाल और पीली मृदा पाई जाती है, जैसे कि आपने पढ़ा था ऊपर कि ये उन क्षेत्रों में पाई जाती है जहाँ पर वर्षा कम होती है। मिट्टी वही है, लेकिन जहाँ अधिक वर्षा होगी उस मिट्टी में से जो ना जो अपने पोषक तत्व है वो बह जाते हैं और पीछे जो है वो सिर्फ लेटेराइट मिट्टी ही बच पाती है। तो लाल और पीली मृदा है उस जिन क्षेत्रों के अंदर लाल और पीली मिट्टी पाई जाती है और उस क्षेत्र के अंदर जो है वर्षा अधिक हो रही है, 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा हो रही है, तो वहाँ पर लाल और पीली मिट्टी के बजाय जो है वो लेटेराइट सॉइल मिलेगी, क्योंकि अधिक वर्षा के कारण जो है जो उसमें से पोषक तत्व है उस मिट्टी से वो पानी के साथ बह जाते हैं और जो पीछे जो मिट्टी बच जाती है उसको लेटेराइट मिट्टी ही बोलते हैं। और उस मिट्टी का उपयोग जो है ना ईंटें बनाने के लिए ज़्यादा उपयोग किया जाता है, क्योंकि ये जो है उसके लिए अच्छी मानी जाती है। ये मृदाएँ उष्णकटिबंधीय वर्षा के कारण और तीव्र निष्कासन का परिणाम है। वर्षा के साथ चूना और सिलिका तो निष्कासित हो जाते हैं और लोहे के ऑक्साइड और एल्यूमिनियम के यौगिक से भरपूर मृदाएँ शेष रह जाती है। उच्च तापमानों में आसानी से पनपने वाले जीवाणु ह्यूमस की मात्रा को तेजी से नष्ट कर देते हैं। इन मृदाओं में जैव पदार्थ नाइट्रोजन, फास्फेट और कैल्शियम की कमी होती है तथा लोहा ऑक्साइड और पोटास की अधिकता होती है। परिणामस्वरूप लेटराइट मृदाएं कृषि के लिए पर्याप्त उपजाऊ नहीं है, क्योंकि यहाँ जो अधिक वर्षा होने के कारण जो है इसमें जो पोषक तत्व है वो निकल जाते हैं। फसलों के लिए उपजाऊ बनाने के लिए इन मृदाओं में खाद और उर्वरकों की मात, भारी मात्रा डालनी पड़ती है, तो ही जो है यहाँ पर कृषि की जा सकती है। तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और केरल में काजू जैसी वृक्षों वाली फसलों की खेती के लिए लाल लेटराइट मृदाएँ जो है वो काफ़ी अच्छी मानी जाती है। मकान बनाने के लिए जो है लेटराइट मृदाओं का प्रयोग ईंट बनाने में किया जाता है। इन मृदाओं का विकास मुख्य रूप से प्रायद्वीपीय पठार के उच्च क्षेत्रों में हुआ है। लेटराइट मृदाएँ सामान्यतः कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, मध्य प्रदेश तथा उड़ीसा और असम के पहाड़ी क्षेत्रों में भी पाई जाती है। तो ये थी हमारी लेटराइट मृदा। अब हम बात करते हैं शुष्क मृदाओं के बारे में।
शुष्क मृदाओं का रंग लाल से लेकर किशमिशी तक होता है। ये सामान्यतः संरचना में बलुई और प्रकृति से लवणीय होती है। कुछ क्षेत्रों में मृदाओं में नमक की मात्रा इतनी अधिक होती है कि इनके पानी का वाष्पीकरण करके नमक प्राप्त किया जाता है। तो इतनी ज़्यादा जो है ना ये लवणीय होती है। शुष्क जलवायु, उच्च तापमान और तीव्र गति से वाष्पीकरण के कारण इन मृदाओं में नमी और ह्यूमस दोनों ही कम होती हैं। इनमें नाइट्रोजन अपर्याप्त और फास्फेट सामान्य मात्रा में होती है। नीचे की और चूने की मात्रा के बढ़ते जाने के कारण निचले स्तरों में कंकड़ों की परतें पाई जाती है। मृदा के तली स्तरों में कंकड़ों के परत बनने के कारण पानी का जो रिसाव सीमित हो जाता है। इसलिए सिंचाई किए जाने पर इन मृदाओं में पौधों की सतत वृद्धि के लिए नमी सदा उपलब्ध रहती है। यानी कि अगर इन, इस मिट्टी में पानी अगर मिलता है तो वहाँ पर जो है कृषि की जा सकती है। ये मृदाएँ विशिष्ट शुष्क स्थलीय तथा पश्चिमी राजस्थान में अभिलक्षणिक रूप से विकसित हुई है। ये मृदाएँ अनुर्वर है क्योंकि उनमें ह्यूमस और जैव पदार्थ कम मात्रा में पाए जाते हैं, लेकिन अगर यहाँ सिंचाई की जाती है तो इस भूमि के ऊपर भी कृषि की जा सकती है। उसके बाद है लवणीय मृदाएँ। जैसे कि नाम से पता चल रहा है कि इन मृदाओं के अंदर जो है लवण की मात्रा यानी कि जो नमक है उसकी मात्रा जो है वो अधिक पाई जाती है। ऐसी मृदाओं को ऊसर मृदाएँ भी कहा जाता है। ऊसर मतलब कि ऐसी जो अनुपजाऊ, वहाँ पर जो कोई फसल बंजर भूमि की जैसे हो सकती है। लवण मृदाओं में सोडियम, पोटासियम और मैग्नीशियम का अनुपात अधिक होता है, अतः ये अनुर्वर होती है। इनमें किसी भी प्रकार की वनस्पति नहीं उगती, बिल्कुल बंजर भूमि होती है। मुख्य रूप से शुष्क जलवायु और खराब आबहवा के कारण इनमें लवणों की मात्रा बढ़ती जाती है। ये मृदाएँ शुष्क और अर्धशुष्क तथा जलाकृत क्षेत्रों और अनुपों में पाई जाती है। इनकी रचना बलुई से लेकर दोमट तक होती है। इनमें नाइट्रोजन और चूने की कमी होती है। लवण मृदाओं का अधिकतर प्रसार पश्चिमी गुजरात, पूर्वी तट के डेल्टाई और पश्चिमी बंगाल के सुंदरबन क्षेत्र में है। कच्छ के रण में, कच्छ के रण में दक्षिण पश्चिमी मानसून के साथ नमक के कण आते हैं, जो एक पपड़ी के रूप में ऊपरी सतह पर जमा हो जाते हैं और डेल्टा प्रदेश में समुद्री जल के भर जाने से लवणीय मृदाओं का विकास को बढ़ावा मिलता है। अत्यधिक सिंचाई वाले गहन कृषि क्षेत्र में, विशेष रूप से हरित क्रांति वाले क्षेत्रों में उपजाऊ जलोढ़ मृदा भी लवणीय होती जा रही है, क्योंकि उसमें जो है हम अधिक मात्रा में सिंचाई कर रहे हैं, जिसकी वजह से जो है ना वो अब मिट्टी जो है वो लवणीय होती जा रही है।
शुष्क जलवायु वाले दिशाओं में अत्यधिक सिंचाई कोशिका क्रियाओं को बढ़ावा देती है। इसके परिणामस्वरूप नमक ऊपर की ओर बढ़ता है और मृदा की सबसे ऊपरी परत जो है वो नमक, उसमें नमक जमा हो जाता है। इस तरह की जो समस्या है वो पंजाब और हरियाणा के अंदर जो है वो देखने को मिल रही है, क्योंकि यहाँ पर जो है भौमजल का उपयोग जो है वो अधिक मात्रा में किया जाता है, जिससे जो है यहाँ की मिट्टी जो है वो लवणीय होती जा रही है। उसके बाद में है पीठ में मृदा। ये मृदाएँ भारी वर्षा और उच्च आर्द्रता से युक्त उन क्षेत्रों में पाई जाती है जहाँ वनस्पति की वृद्धि अच्छी हो, अतः इन क्षेत्रों में मृत जैव पदार्थ बड़ी मात्रा में इकट्ठे हो जाते हैं, जो मृदा का ह्यूमस और पर्याप्त मात्रा में जैव तत्व प्रदान करते हैं। इन मृदाओं में जैव पदार्थों की मात्रा 40 से 50 प्रतिशत तक होती है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। ये मृदाएँ सामान्यतः गाढ़े और काले रंग की होती है। अनेक स्थानों पर ये क्षारीय भी है। ये मृदाएँ अधिकतर बिहार के उत्तर भाग, उत्तरी भाग, उत्तरांचल के दक्षिण भाग, पश्चिम बंगाल के तटीय क्षेत्रों तथा उड़ीसा और तमिलनाडु में पाई जाती है। तो इसके अंदर ह्यूमस की मात्रा अधिक होती है, तो ये काफ़ी ज़्यादा उपजाऊ मिट्टी मानी जाती है। उसके बाद है वन मृदाएँ। जैसे कि नाम से आप जान सकते हैं कि जिन क्षेत्रों के अंदर वन अधिक उगती हैं वहाँ की जो मिट्टी होती है वो वन मृदाओं के अंदर जो है वो तब्दील या बदल जाती है। अपने नाम के अनुसार ये मृदाएँ पर्याप्त वर्षा वाले वन क्षेत्रों में ही बनती है। इन मृदाओं का निर्माण पर्वतीय पर्यावरण में होता है। इस पर्यावरण में जो परिवर्तन के अनुसार मृदाओं का गठन और संरचना बदलती रहती है। घाटियों में ये दोमटी और पासू होती है। ऊपरी ढालों पर यह मोटे कण वाली होती है। हिमालय के हिमाच्छादित क्षेत्रों में मृदाओं का आच्छादन होता रहता है और ये अम्लीय और कम ह्यूमस वाली होती है। निचली घाटियों में पाई जाने वाली मृदाएँ उर्वर होती है। उर्वर का मतलब जो है उपजाऊ होती है। ऊपर की ये चर्चा में स्पष्ट होता है कि मृदाएँ उनका गठन, गुण व प्रकृति फसलों, पौधों और वनस्पति के अंकुरण एवं वृद्धि के लिए अति महत्वपूर्ण है। मृदाएँ जीवित तंत्र होती है। किसी भी अन्य प्राणी की तरह यह विकसित से और निम्नीकृत होती है। यदि समय पर उनका सही उपचार किया जाए तो उनमें सुधार भी होता है। मृदाएँ उस तंत्र के अन्य घटकों पर गहरा प्रभाव डालती है जिसका वह स्वयं एक अंग है। बच्चों, इस प्रकार की जो मिट्टी है उसके अंदर ह्यूमस की मात्रा बहुत ज़्यादा पाई जाती है।
और यह मिट्टी जो है काफ़ी उपजाऊ मिट्टी मानी जाती है। तो बच्चों ये थे हमारी मिट्टियों के प्रकार। नेक्स्ट जो टॉपिक होगा हमारा वो होगा मृदा अवघर्षण, कि मृदा जो है किस प्रकार उसका अपरदन होता है, कैसे हम उसको बचा सकते हैं, कैसे इसका जो नवीनीकरण हो रहा है, तो कैसे इसका जो हम संरक्षण दे सकते हैं। ये सब बातें जो है, ये सब टॉपिक जो है हम अपने अगले जो वीडियो है उसके अंदर जो है हम इसका एनालाइज करेंगे। तो स्टूडेंट्स आज के लिए इतना ही। Thank you and have a nice day.